नमस्कार किसान भाई हो मैं आपका दोस्त मनेज जाट और आप देखे हैं ग्रिट्एक मास्टर यूट्री चनल किसान भाई हो आज हम आपके लिए रहे हैं बारत के सबसे चोटे टेक्टर इनकी साइज के मज़ाना किसान भाई उनका काम भी दिखाएंगे कि यह काम कितना निकालता है जो टेक्टर काम करता है एक बड़ा वाला टेक्टर वो सभी प्रकार का काम यह मेनी टेक्टर करेंगे और इनको हम प सब्सक्राइब करना ना भूले तो सर जो भी किसान भाई आपको देख रहे हैं तो आप अपना परीच्छे दी बिल्कुल किसान साथियों को मेरा परणाम और आपका भी बहुत धन्यवाद कि आप इतनी दूर से आके किसानों को अपने चैनल के माद में से अच्छी-ची मशी बिल्कुल आपने साइज का कहा तो मैं कहूं यह चोटे बड़ा दमाका है बहुत आपको छोटी मशीन लग रही है लेकिन जहां टेक्टर नहीं चल पाता जैसे गन्ने के बीच में गुड़ाई करनी हो खरपतवार वगरा उगए वहां यह गुड़ाई कर सकता है खरपतव सब्सक्राज का है इसके साथ में तरफ यह घर परफुझा सोल जीकार का बिल्कुल मैं पूरा बताता हूं यह टूश डौक lettuce का मोड़ाता है साधे 3 HP इसकी पावर है, 68 CC का इसमें इंजल लगावा है, इसमें ओपरेट करने के लिए सबसे पहले आपको पेट्रोल में एक लिटर के साथ 35 से 40 ML 2TOL मिक्स करना होगा, टू स्ट्रो की कोई भी मसीन हो, उसमें पहले जैसे स्कूटर में भी पेट्रोल डलवाते थे, तो टंकी में ओल डालते थे, वही सारा सिस्टम इसमें है, और रिकोईल का सिस्टम आता, आराम से रसी किचके आप इसको स्टार्ट कर सकते हो, ओन ओप का स्वीच, एक्सेलेटर बगएरा सारा इसका हाथ में आता है, तो इसको आराम से उठाके भी ले जा सकते हैं, और यह है, एक बिगा के आसपास आराम से गंटे बर में गुडाई कर सकता है, यह गुडाई के जितने भी काम होते हैं, करपतवार को नष्ट करना, मिट्टी को रोटेट करना, पेड़ पोदों के चारो तरफ मिट्टी की निराई गुडाई करना, सबजियों के लिए मिट्टी जो अपने कहते हैं भूरूरी करना, वो सारे काम यह करता है, और अगर इ तो इसको साप करके वापिस लगा सकते हैं दूसरी चीज इसके लिए तो इसका दिसका कार्बोरेटर खोल के पेट्रोल से वापिस आप लगा सकते हैं बिल्कुल यह बिल्कुल यह दोनों मोन्टल सेम है color का फरक है इसमें यह ऑरेंज कलर में कई के लिओंड रहती है कि वहां औरेंज कलर ज्यादा चलता है तो इस हिसाब से कलर अलग अलग है और दोलों सेम है सेम इसमें ब्लेड सिस्टम है सेम टाइर बगएरा लगे रहे हैं एक जगे से दूसरी जगे ले जाना भी इसको आसान होता है तो आपने इन के बारे में बहुत इस चीज़ान करें दी कुछ समय चलने के बाद मसीन रहे है कोई भी आइटेम इस पर बार की जुरुत पड़ती है तो वह किस प्रकार रहेगा बिल्कुल सही का आपने मसीनरी चाहिए पचास रुपे की हो चाहिए पांच लाक्यों चाहिए पचास जार की हो आज ने तो कल बाविशे में उसके पार्ट के लिए आप निश्पी कर रहे हमारे कंपनी में सर्विस सेंटर के नंबर पर फोन कीजिए पार्ट की फोटो भीजिए हम अवेलेबल करवाएंगे एक साल की इंजन की वारंटी आती है और लाइप टाइम सर्विस फिरी रहती है राजदानी ब्रांड की कोई भी मशीनों लाइब टाइम सर्विस फिरी देते हैं इसके साथ में आपने कहीं से भी मशीन खरीदियो चाहिए ओनलाइन किसी दूसरे दुकांदार से आपके पडोस से आपको वहां सर्विस नहीं मिल पार है तो आपकी अपनी कंपनी में फोन कर सकते हो यहां से हम आपको उस मशीन के पार्ट भी अविलेबल करवाएंगे को पसंद आता है वो गर बेटे मंगवाना जाता तो वह किस प्रकार मंगाईगा यह जानकारी बिल्कुल घर बेटे आपको मंगवाना है तो हमारा जो स्क्रीन पर नम्मर चल रहा है सुबह साथ से रात को नो बजे तक आप उस पे फो कि व्योस्ता नहीं उपाई या नहीं लेनी है तो आने जाने का कंपनी के काफी नुक्सान हो जाता था तो उसके लिए यह सिक्यूरिटी लेते हैं बाकी 24000 टोटल मशीन है 2000 पहले देने 22000 अगर घर तक मशीन पहुंच जाए उस टाइम देने हैं दूसरी चीज अगर आप हो दौत कि गग्राइब तो आपका बहुत-बहुत श्रागता कंपनी में आईये मसीन को चलाके देखिए सारी इसकी जानकारी लेजिए लिए कि लश्चान के ऊपको चरको वहां के मन में कोई भी संकोच है कोई भी स्वाल है तो आप सर के जो इसक्रीन पर नंबर दिख रहे हैं तो आप इनसे बात करके आज इनकी जो भी टीम हो आपकी पूरी साहिता करेगी तो फिर मिलते एक और ऐसे ही सांदार वीडियो में तब तक जय जवान जय किसान